Hello friends, welcome to the channel. आज का टॉपिक है rabies. पीएसएम का ये टॉपिक है, कम्युनिकेबल डिसीज़ेस में आता है और हमने कम्युनिकेबल डिसीज़ेस से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, उसकी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप प्लीज़ उसे लाइक करें और शेयर करें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप उसे सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हैंड हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं rabies. Rabies के rabies में हम पहले इसके मोड ऑफ ट्रांसमिशन वगैरह पढ़ेंगे, फिर हम इसके प्रिवेंशन पढ़ेंगे, इम्यूनाइजेशन वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है। तो rabies क्या है, इसको हम हाइड्रोफोबिया भी बोलते हैं। फेटल डिसीज़ होती है ये और सीएनएस पर एक्ट करती है। ये एक जूनोटिक डिसीज़ होती है वार्म ब्लडेड एनिमल की, जैसे कि डॉग्स, कैट, जैकाल्स और वोल्व्स। एनिमल के बाइट और लिक करने से ये डिसीज़ ट्रांसमिट होती है, ठीक है। और उनको है ना हम रेबिड एनिमल कहते हैं। जो जिसमें rabies प्रेजेंट होगा हम उसको रेबिड एनिमल बोलेंगे, ठीक है। रेबिड एनिमल वो होते हैं जिनमें rabies प्रेजेंट होता है। ये एक कम्युनिकेबल डिसीज़ है जिसकी फेटल जो फेटेलिटी रेट है वो हंड्रेड परसेंट है और ये हमेशा जानलेवा होती है। ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे तो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज rabies के स्प्रेड होने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। वाटर एक नेचुरल बैरियर है, बैरियर की तरह एक्ट करता है, जहाँ वाटर होगा वहाँ ये डिसीज़ प्रेजेंट नहीं होगी। इंडिया में लक्षद्वीप और अंडमान एंड निकोबार जो जैसे आ, कुछ एरियाज़ हैं जो कि है ना इस डिसीज़ से, मतलब इधर ये डिसीज़ नहीं मिलेगी। Rabies rabies फ्री एरिया वो होता है जहाँ पे ना rabies का कोई भी केसेस ना केस ना मिला हो कम से कम दो साल से, दो साल से कोई भी केस ना मिला हो मैन या एनिमल में, ठीक है, तो उस एरिया को हम rabies फ्री एरिया बोलेंगे। अब हम एपिडेमियोलॉजिकल डिटर्मिनेंट देखेंगे, जिसमें एजेंट देखेंगे और होस्ट देखेंगे और एनवायरनमेंट देखेंगे। एजेंट फैक्टर में क्या है कि वो Lyssa virus type one rabies cause करता है, जो कि बुलेट शेप होता है और वो न्यूरोट्रॉपिक आरएनए virus होता है। न्यूरोट्रॉपिक आरएनए virus हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ब्रेन पर एक्ट करता है। नेग्री बॉडी मिलेंगी जो कि पैथोग्नोमिक साइन है rabies का, और इंट्रासाइटोप्लाज्मिक बेसोफिलिक इंक्लूजन बॉडी मिलती हैं न्यूरॉन्स में, जिसको हम नेग्री बॉडी बोलते हैं, और ये रेब्डोवायरिडी फैमिली से बिलोंग करता है। दो टाइप होते हैं rabies virus के, स्ट्रीट virus और फिक्स्ड virus, ठीक है। स्ट्रीट virus क्या है कि ये नेचुरली अकरिंग है, और फिक्स्ड virus अगर ये आ, ब्रेन टू ब्रेन पैसेज अगर ये फॉलो करता है स्ट्रीट virus तो वो मॉडिफाई कर देता है और उसको हम बोलते हैं फिक्स्ड virus, ठीक है। पैथोजेनिसिटी इसकी क्या है, ऑल मैमल में ये पैथोजेनिक है, मतलब ऑल मैमल के लिए ये हानिकारक है, और आ, ये कुछ आ, ये कभी कभी पैथोजेनिक होता है, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड क्या है इसका, two twenty to sixty days है, और इसका फिक्स्ड virus का फोर टू सिक्स डे है, ठीक है। नेग्री बॉडी इसमें मिलती हैं और फिक्स्ड virus में नहीं मिलती हैं। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या है? सलाइवा है इसका, मतलब जो इन्फेक्ट करता है एनिमल की चीज़, जैसे अब एनिमल ने बाइट किया तो वो सलाइवा से ही इन्फेक्ट होगा, क्योंकि है ना एनिमल के सलाइवा में rabies virus प्रेजेंट होता है। होस्ट फैक्टर क्या है? rabies अगर मैन में, ह्यूमन में होता है तो वो फेटल होता है, ये एक dead and dead end infection होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन देखेंगे, एनिमल बाइट, लिक्स, एरोजोल के थ्रू ये ट्रांसमिट होता है, पर्सन टू पर्सन भी ये ट्रांसमिट होता है। एनिमल बाइट्स में अगर देखें तो डॉग बाइट्स से ट्रांसमिट होता है, लिक्स अगर है ना एब्रेडेड स्किन, मतलब अगर है ना कहीं से कटी छिली स्किन है या म्यूकोसा से ये ट्रांसमिट होता है, ठीक है। तो अगर कहीं घाव है या फिर कहीं वुंड है तो ये उधर से भी ट्रांसमिट होता है। एरोजोल रेस्पिरेटरी ट्रांसमिशन भी देखा गया है इसमें और पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिशन भी देखा गया है जो कि रेयर है, ठीक है। अब हम देखते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड इसका वेरिएबल होता है, आ, ये फोर डेज़ का भी होता है और ये सिम्टम्स सालों तक भी आते हैं, ठीक है। Incubation depends on, incubation period depend upon site of bite, severity of bite, कितना सीवियर है, कितने वुंड्स हैं, अमाउंट ऑफ virus इंजेक्टेड, कितना virus है उसमें, और स्पीशीज़ ऑफ बाइटिंग एनिमल, क्या स्पीशीज़ है एनिमल की, बाइटिंग एनिमल की, protection provided by clothing and treatment undertaken. तो इंक्यूबेशन उस पर डिपेंड करता है कितना अमाउंट गया है, कितना सीवियर है ये, ठीक है, इन छह चीज़ों पे ये डिपेंड करता है। अब हम आते हैं पैथोजेनेसिस पे। पैथोजेनेसिस में क्या है कि virus ने, virus वहाँ पे रेप्लिकेट करता है जहाँ पे वहाँ बाइट किया हो, ठीक है, और मसल्स में रेप्लिकेट करेगा, कनेक्टिव टिश्यूज़ में रेप्लिकेट करेगा, और फिर क्या होता है कि ये, आ, ये फिर क्या है नर्व एंड पे जाकर अटैच हो जाता है और स्प्रेड करता है सेंट्रीपीटली, मतलब पेरिफेरल नर्वस सिस्टम से सेंट्रली ये स्प्रेड करेगा, मतलब P N S to C N S करेगा, सेंटर अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये सेंट्रीपीटली सेंट्रीपीटली स्प्रेड होता है, ठीक है, और फिर virus स्प्रेड होगा सेंट्रीफ्यूगली। सेंट्रीफ्यूगली मतलब C N S to P N S होगा, आ, मतलब आ, और P C N S to P N S होगा और फिर टिश्यूज़ तक जाएगा, ठीक है, जैसे कि स्केलेटल, मायोकार्डियल, मायोकार्डियल टिश्यूज़ हो गए, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड्स हो गई, स्किन हो गई। तो इसमें क्या है क्या है ना, वायरल ने रेप्लिकेट किया मसल्स से, मतलब पी एन एस हो गया, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम हो गया, मसल्स कनेक्टिव टिश्यू वहाँ से रेप्लिकेट किया, फिर वो है ना सी एन एस पे गया, नर्व एंडिंग पर गया। तो इस ये स्प्रेड कैसा हुआ, पी एन एस से सी एन एस अगर हुआ तो फिर हम उसको बोलेंगे सेंट्रीपीटली। फिर ये सी एन एस से क्या होगा, फिर ये पी एन एस की तरफ जाएगा, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की तरफ जाएगा, तो हम उसको बोलेंगे सेंट्रीफ्यूगली। और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में फिर टिश्यूज़ वगैरह में ये द्वारा जाएगा, जैसे कि skeletal, myocardial muscle, adrenal gland और स्किन्स। अब क्लिनिकल फीचर्स देखते हैं तो इसमें क्या है कि इसकी तीन स्टेजेस होती हैं। प्रोड्रोमल स्टेज, स्टेज ऑफ एक्साइटेशन और स्टेज ऑफ पैरालिसिस। तो इसमें क्या है, प्रोड्रोमल स्टेज में हेडेक होगा, रेस्टलेसनेस, फीवर, टिंगलिंग और नमनेस होगी जहाँ पे है ना, जहाँ पे बाइट किया है। स्टेज ऑफ एक्साइटेशन में क्या है कि है ना, इसमें सी एन एस अफेक्ट होता है और वो भी ऑर्डर में, ठीक है। सबसे पहले सेंसरी होगा, फिर है ना, फिर मोटर होगा और फिर सिंपैथेटिक होगा, ठीक है। सेंसरी में क्या है कि पेशेंट नॉइज़ में, ब्राइट लाइट में, कोल्ड हीट में, कोल्ड हीट से दूर भागेगा, ठीक है। एरोफोबिया हो जाएगा, मतलब उसे हवा से भी डर डर लगने लगेगा। तो सेंसरी में क्या हुआ कि वो नॉइज़ से दूर भागेगा, ब्राइट लाइट से दूर दूर भागेगा, मतलब उसे अंधेरे में रहना पसंद आ, मतलब वो अंधेरे की तरफ भागेगा, ठीक है। तो इन सब एनवायरनमेंट से वो दूर भागेगा। और एरोफोबिया होगा, मतलब उसे हवा से डर लगेगा। अब हम आते हैं मोटर सिस्टम पे। मोटर सिस्टम में क्या है कि मसल्स की टोन और स्पाज्म बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ट्रेमर्स और जर्क रिफ्लेक्स होंगे, ठीक है। अब हम आते हैं सिंपैथेटिक सिस्टम पे। सिंपैथेटिक सिस्टम में क्या है, पर्सपायरेशन, एक्सेसिव पर्सपायरेशन होगा, लेक्राइमेशन होगा और सलाइवेशन होगा। Stage of paralysis, stage of paralysis में क्या है कि ना डीग्लूटेशन मसल्स जो होती हैं उनकी पैरालिसिस होने लगेगी, जिसकी वजह से वो खाने में डिफ़िकल्टी होगी और उसको पेन होगा। जैसे जैसे ये कंडीशन और बढ़ेगी तो उसके खाने में और पीने में उसको पेन होगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, जैसे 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 वो खा मतलब इससे ऐसा लगेगा कि वो खाने से डर रहा है, ठीक है, क्योंकि उसको पेन होगा तो वो खाना नहीं खाएगा और सामने वाले को ऐसा लगेगा कि उसे खाने से डर लग रहा है, ठीक है। तो आ, इसको हम, उसे पानी से भी डर लगेगा, जिसको हम हाइड्रोफोबिया बोलेंगे। हाइड्रोफोबिया मतलब फियर ऑफ वाटर। ये पैथोग्नोमिक साइन होता है rabies का। अब हम आते हैं ट्रीटमेंट पर। ट्रीटमेंट में ऐसा कोई एज सच स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, बस हम उसे जो पेशेंट है उसको आइसोलेट कर सकते हैं क्वाइट रूम्स में, जो कि नॉइज़ और ब्राइट लाइट से दूर हो, कोल्ड हीट से दूर हो, ठीक है, क्योंकि ये सब फैक्टर्स जो हैं वो स्पाज्म या फिर हम कहें कन्वल्जन, ट्रेमर्स, ये सबको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। सेडेटिव्स देंगे एनजाइटी और पेन को रिड्यूस करने के लिए, और अगर मस्कुलर कंट्रैक्शन प्रेजेंट है तो ऐसी ड्रग्स देंगे जो कि स्पाज्म को रिलीज़ करे, कॉन्ट्रैक्शन को कम करे। तो ऐसी ड्रग्स के लिए, ऐसी ड्रग्स जिनमें है ना क्यूरारे लाइक एक्शन हो, ठीक है, तो हम ऐसी ड्रग्स देंगे। हाइड्रेशन का ध्यान रखेंगे और रेस्पिरेटरी और कार्डियक सपोर्ट देंगे। अब हम आते हैं प्रिवेंशन पर, ठीक है। प्रिवेंशन में क्या है कि है ना, प्रिवेंशन हम तीन तरीके से करेंगे। पीईपी जिसको हम पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस बोलेंगे, प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस, फिर हम post exposure treatment of person who have been vaccinated previously. तो हम इसको तीन तीन कैटेगरी में प्रिवेंशन करेंगे, ठीक है। Post exposure prophylaxis, post exposure में क्या है, इसमें हम वूंड ट्रीटमेंट करेंगे और एनिमल को ऑब्जर्वेशन में रखेंगे, ठीक है, अगर पॉसिबल हो सकता है तो।
एक्टिव इम्यूनाइजे मतलब एंटी rabies इम्यूनाइजेशन देंगे तो उसमें एक्टिव इम्यूनाइजेशन देंगे और पैसिव इम्यूनाइजेशन देंगे। एक्टिव में हम anti rabies anti rabies vaccination से करेंगे, इसको वैक्सीन देंगे, ठीक है। और पैसिव में क्या करेंगे, एंटी rabies सीरम देंगे या फिर एंटी rabies immunoglobulin हम उसको चढ़ाएंगे, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्या है पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस का, virus को एलिमिनेट करके वायरल वायरल लोड को कम करना, ठीक है। और या फिर है ना उस अफेक्टेड साइड पर virus को न्यूट्रलाइज करेंगे और है ना प्रिवेंट करेंगे नर्व में इन्फेक्शन फैलने, मतलब इन्फेक्शन ना फैल जाए नर्व में तो हम उस इन्फेक्शन को प्रिवेंट करेंगे। फोर्थ क्या है, हम ऐसा उसकी इम्यूनिटी को इंड्यूस करेंगे। तो अब क्या है कि अब प्रिवेंशन देखेंगे कैसे प्रिवेंट करेंगे। तो वुंड ट्रीटमेंट हो गया, ऑब्जर्वेशन, एनिमल को ऑब्जर्वेशन में रखेंगे और एंटी rabies इम्यूनाइजेशन करेंगे, एक्टिव और पैसिव, ठीक है।
वूंड ट्रीटमेंट का क्या पर्पस है, जो virus है वो नर्व एंडिंग तक मतलब वो सीएनएस तक ना पहुंचे और वो और टिश्यूज़ में स्प्रेड ना करे, तो हम उसे ज़्यादा से ज़्यादा virus को रिमूव करेंगे बाइंडिंग साइट से ही। लोकल ट्रीटमेंट या जो आ, हम वूंड ट्रीटमेंट करेंगे वो तभी हेल्पफुल होगा जब वो विद इन अ मिनट उसको अप्लाई करेंगे, आ, उसको फॉलो करेंगे, तब हम मैक्सिमम virus को रिमूव कर सकते हैं। मतलब विद इन अ मिनट ही हमें जो करना है तभी वो हेल्पफुल होगा, ठीक है।
इस ट्रीटमेंट से फिर 80 परसेंट चांसेस कम हो जाते हैं इन्फेक्शन के फैलने से, ठीक है। इन्फेक्शन 80 परसेंट ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। तो अब इसमें देखेंगे क्या है ना, लोकल ट्रीटमेंट में हम क्या क्या कर सकते हैं। क्लींजिंग कर सकते हैं, chemical treatment, suturing, anti rabies serum दे सकते हैं, एंटीबायोटिक और एंटी टेटनस मेजर भी कर सकते हैं। तो क्लींजिंग में हम क्या करेंगे, क्लींजिंग में हम उसको वुंड को वॉश करेंगे और स्क्रैचेस को वॉश करेंगे, ठीक है। किससे, सोप और वाटर से। आ, ये मतलब वाटर कैसा होना चाहिए, रनिंग टैप वाटर में अगर हम उसको वॉश कर रहे हैं फिफ्टीन मिनट्स के लिए तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। केमिकल ट्रीटमेंट करेंगे तो केमिकल ट्रीटमेंट में क्या है कि रेजिडुअल जो कि बचे हुए virus हैं, बचे हुए virus को हम है ना केमिकल ट्रीटमेंट से इनएक्टिवेट करेंगे। तो वो कौन कौन से केमिकल ट्रीटमेंट हैं, मतलब वायरोसाइडल एजेंट हैं, जैसे कि अल्कोहल हो गया, ठीक है, आयोडीन या फिर पोविडोन आयोडीन हो गया, डेटॉल या सेवलॉन। थर्ड है सूचरिंग। तो सूचरिंग हमें उस वूंड की नहीं करनी है क्योंकि जो virus है वो स्प्रेड हो जाएगा डीपर टिश्यूज़ में। अगर जैसे बहुत नेसेसरी भी है सूचरिंग करना तो हम उसे इमीडिएटली ना करके twenty two forty eight hours के बाद करेंगे। एंटी rabies सीरम देंगे तो बाइटिंग साइड पर एंटी rabies सीरम को हम लगा देंगे, ठीक है। तो एंटीबायोटिक और एंटी टेटनस मेजर भी करेंगे, एंटीबायोटिक देंगे उसको, एंटी टेटनस भी देंगे। अब क्या है कि है ना, हम वूंड को कवर, मतलब हमें जो वूंड है, एनिमल बाइट वाला जो वूंड है पेशेंट का, वो हमें कवर नहीं करना है, हमें उस पर बैंडेज नहीं लगानी है, उसको टाइटली टाइटली ड्रेसअप नहीं करनी है उसकी, है ना। अगर जैसे बहुत ज़रूरी भी है तो फिर हम उसे लूजली उसको टाई करेंगे, ठीक है।
अब हम आते हैं ऑब्जर्वेशन ऑफ एनिमल पे। तो हम उसे टेन डेज़ के लिए ऑब्जर्वेशन में रखेंगे जिस जिसने बाइट किया है, ठीक है। ये मान के चलते हैं कि अगर है ना इन एनिमल इन्फेक्टेड होगा तो उसके साइंस दिखने से पहले वो सलाइवा में अपीयर होने लग जाएगा, एनिमल के सलाइवा में अपीयर हो जाएगा। और अगर rabies के साइन अपीयर हो गए तो वो इन्फेक्टेड एनिमल फाइव डेज़ के अंदर मर जाएगा। तो अगर है ना आ, आ, एनिमल में rabies के सिम्टम शो हो रहे हैं, दिखते हैं, तो फिर क्या है कि वो rabies को एग्जामिनेशन के लिए लैब में भेज दिया जाएगा। और अगर सलाइवा नेगेटिव आता है तो इन्फेक्शन नहीं है और पर्सन को घबरान पर्सन को ऐसी घबराने की बात भी नहीं है और उसका ऐसे ट्रीटमेंट करके हमें भेज देना है, लोकल ट्रीटमेंट करके। अब थर्ड है एंटी rabies इम्यूनाइजेशन। ऑब्जर्वेशन के बाद क्या था, एंटी rabies इम्यूनाइजेशन करना है हमें, इम्यून करना, इम्यूनाइज करना है उस पर्सन को जितना जल्दी हो सके, क्योंकि है ना, क्योंकि जो virus है वो है ना, वो पीएनएस से सीएनएस में ना चला जाए, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम से सी सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक ना चला जाए, इसलिए हमें उसे जल्दी इम्यूनाइज करना है। और जो एंटीबॉडीज़ हैं वैक्सीनेशन के सेवन डेज़ के बाद अपीयर होती हैं। तो rabies वैक्सीनेशन यूनिक क्यों है, इसकी ख़ास बात ये है कि है ना कि हम इन्फेक्शन के या मतलब एक्सपोजर होने के बाद भी हम वैक्सीन लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एंटीबॉडी अपेयर होंगी और वो उसको ट्रीट करेगी। अब क्या है कि हम एंटी rabies वैक्सीनेशन कब कर सकते हैं, तो क्या है ना, जो जब एनिमल ने साइंस दिखा दिए हों, मतलब एनिमल में rabies के साइंस दिखने लग गए हों जब वो हमने उसे ऑब्जर्वेशन में रखा था, ठीक है, तो हम पर्सन को जल्दी से जल्दी इम्यूनाइज़ करेंगे। और क्या है कि हमें ना एनिमल को ऑब्जर्वेशन में नहीं रख पाए हैं, हमें एनिमल मिला ही नहीं है, तो हम पर्सन को जल्दी से जल्दी इम्यूनाइज़ करेंगे, वैक्सीन देंगे। लैब टेस्ट में हम फ्लोरेसेंस rabies एंटीबॉडी टेस्ट करेंगे या फिर नेग्री बॉडी टेस्ट करेंगे। अगर ये पॉजिटिव आती हैं तो हम पेशेंट को जल्दी से जल्दी वैक्सीनेशन देंगे एंटी rabies का। तो और अगर किसी जंगली जानवर ने काटा है तो उस उसके लिए भी हम एंटी rabies वैक्सीनेशन देंगे। अब हम आते हैं एक्टिव इम्यूनाइजेशन पे। तो rabies vaccine इसमें दी जाती है एक्टिव इम्यूनाइजेशन में। तो क्या है कि प्रिपेयर की जाती है जो ये जो वैक्सीन होती है वो rabbit, sheep, goat, mice, rat के न्यूरल टिश्यू से प्रिपेयर की जाती है, या फिर एम्ब्रियोनेटेड डक एग से प्रिपेयर की जाती है, या फिर सेल कल्चर किया जाता है उसका। virus को इनएक्टिव इनएक्टिव करने के लिए फॉर्मेलिन दिया जाता है और बीटा प्रोपियोलैक्टोन दिया जाता है, ठीक है। तो हमने rabies vaccine देख ली कैसे प्रिपेयर होती है। अब हम देखेंगे एंटी rabies vaccine कौन कौन सी होती हैं। Rabies nervous tissue vaccine NTV, जो कि है ना नर्वस टिश्यू से बनती है, जैसे शीप के नर्वस टिश्यू से डिराइव होती है। डक एम्ब्रियो वैक्सीन जिसको हम डीईवी बोलते हैं, वैक्सीरैब के नाम से ये आ, इंडिया में मिलती है। Cell culture vaccine human haploid cell vaccine होती है ये।
नर्वस टिश्यू वैक्सीन अब हम देखेंगे तो सैंपल वैक्सीन जो है वो है ना न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन कराती है। डक एम्ब्रियो वैक्सीन ये लेस न्यूरो न्यूरो न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन कराती है, लेकिन इसके एलर्जिक रिएक्शन ज़्यादा होते हैं, ठीक है। सेल कल्चर वैक्सीन में क्या है, ये मोर पोटेंट है, सेफर है, इसके कम साइड इफ़ेक्ट हैं, क्योंकि है ना, क्योंकि आ, इसकी पोटेंसी ज़्यादा है और इसका कॉस्ट भी कम है। Second generation tissue culture vaccine are preferred. तो कौन सी टिश्यू कौन सी वैक्सीन प्रेफर की जाती है? Second generation tissue culture vaccine, जो कि हमने यहाँ पे पढ़ी थी, ठीक है। अब हम देखेंगे वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन के वैक्सीन दी कैसे जाती है और कौन आ, कितने मतलब कैसे शेड्यूल होते हैं उसके, किस शेड्यूल में दी जाती है। आईएम देंगे, आईडी देंगे। आईएम मतलब इंट्रामस्कुलर और इंट्राडर्मल शेड्यूल हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रामस्कुलर। इंट्रामस्कुलर शेड्यूल में हम रूटीन शेड्यूल देखेंगे। साइट है इसकी डेल्टॉइड, ठीक है। हम कहाँ पे आ, कहाँ पे देते हैं वैक्सीन? डेल्टॉइड मसल में देखें देंगे। और अगर है ना चाइल्ड जो है वो टू ईयर से कम का है तो हम उसको देंगे एंट्रोलेटरल एस्पेक्ट ऑफ थाई, मतलब थाई के फ्रंट की तरफ देंगे। तो जैसे ये थाई है तो ये एंटीरियर है और लेटरल, ये लेटरल है, ठीक है। तो हम इसे यहाँ पे देंगे। सिक्स डोजेस दी जाती हैं वन एम एल की on day zero three seven fourteen twenty eight and booster dose दी जाती है नाइन्टी डे पर। तो इसमें हमने देख लिया सिक्स डोज कैसे हुई, फाइव डे फाइव डोजेस तो यहाँ हो गई और एक डोज यहाँ हो गई, ठीक है। तो zero three seven fourteen twenty eight day पर दी जाती है one M L, booster dose दी जाती है डे नाइन्टी पे। डोजेज अब हम देखें तो फाइव डोज रेजिमन भी है और फोर डोज रेजिमन भी है। तो फाइव डे फाइव डोज जो लगती हैं वो एसिन रेजिमन में लगती हैं, फोर डोजेज जो हैं वो जारेव रेजिमन रेजिमन में लगती हैं। तो ये हमें याद रखना है। एसिन रेजिमन में क्या है, फाइव डोज I am कैसे लगती है, one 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 करके, ठीक है। One dose of vaccine should be administered on day zero three seven fourteen twenty eight. तो तो ये एक एक डोज जो लगती है वो फाइव मतलब फाइव डेज़ के लिए लगती है, ठीक है। तो फाइव डे कौन कौन से, ज़ीरो डे पे जिस दिन जिस दिन वो आया है, थ्री डे पे, सेवन डे पे, फोर्टीन डे पे और ट्वेंटी एट डे पे। तो ये इसका रेजिमन हो गया। गिवन इन डेल्टॉइड रीजन और for young children into the anterolateral area of thigh muscle. तो डेल्टॉइड रीजन में दिया जाएगा या फिर है ना थाई मसल के एंट्रोलेटरल एस्पेक्ट पे दिया जाएगा। तो हम इसमें देखते हैं डोज क्या है, वन मतलब I am dose होगी वन एम एल या फिर point five M L deltoid में दी जाएगी। Day zero three seven fourteen twenty eight पे दी जाएगी। रेबी मतलब वैक्सीनेशन दी जाएगी rabies immunoglobulin. फाइव वाइल्स होंगी और फाइव विजिट होंगी, ठीक है। Five one two three four five five vials दी जाएंगी, मतलब अलग अलग दिन पे अलग अलग वाइल दी जाएगी। तो फाइव वाइल इसमें यूज़ हो रही है और फाइव विजिट पे ये आ, ये जो शेड्यूल है वो पूरा हो रहा है, ठीक है। तो अब हम आते हैं ज़ारेब रेजिमन रेजिमन पे। तो इसके बाद बूस्टर डोज भी लगेगी, वो हम काउंट कर सकते हैं, ठीक है। ज़ारेब रेजिमन में क्या है, फोर डोज रेजिमन है इसका, और क्या है कि टू वन वन करके ये लगती है, या फिर हम कहें कि two zero one zero one पे ऐसे करके ये लगती है। Two doses are given on day zero. तो हम ये हम टू काउंट कैसे कर रहे हैं कि हम है ना डे ज़ीरो पे ही दो डोज दे रहे हैं इसकी। डेल्टॉइड मसल डेल्टॉइड मसल पे मतलब दो डोज कैसे, राइट और लेफ्ट आर्म पे देंगे हम, कौन सी पे, आ, कौन से रीजन पे, डेल्टॉइड मसल वाले रीजन पे। Additional one dose is administered in deltoid muscle on day seven और डे ट्वेंटी वन। डे सेवन और डे ट्वेंटी वन पे भी आना होता है, तो इसकी टोटल फोर डोज हो गई, दो डोज तो यहाँ हो गई और एक एक डोज यहाँ पे हो गई, ठीक है। फोर वाइल्स हो गई, मतलब फोर डोज फोर वाइल्स और फोर विजिट हो गई। सॉरी यहाँ पे है ना थ्री विजिट होगा, ठीक है, क्योंकि थ्री विजिट ही तो होंगी, टू वन वन, तो टू तो एक ही दिन लग रही है और आ, दो दो विजिट ये वाली सेवन और ट्वेंटी वन डेज़ वाली। अब डोज क्या है, हम इसमें मतलब ये बनाना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये चीज़ इसकी बनाना इंपॉर्टेंट है, तो अच्छा लगेगा और मार्क्स भी अच्छे आएंगे। डोज में क्या है, वन I am dose दी जाएगी, वन एम एल या फिर point five M L deltoid region में। डे ज़ीरो पे आ, दो डोज दी जा रही हैं राइट और लेफ्ट आर्म पे डेल्टॉइड रीजन पे, ठीक है। और डे सेवन पे एक डोज दी जा रही है, डे ट्वेंटी वन पे भी एक डोज दी जा रही है। rabies immunoglobulin दी जाएगी, मतलब क्या है कि वैक्सीन दी जा रही है। फोर वाइल्स हो गई, वन टू थ्री फोर, और है ना थ्री विजिट हो गई, वन टू थ्री, ठीक है। तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं। अब हम आते हैं इंट्राडर्मल एडमिनिस्ट्रेशन पे, इंट्राडर्मल प्रोफाइलेक्सिस पे। तो टू साइट रेजिमन होती है, डेल्टॉइड और थाई। टू साइड कौन सी, डेल्टॉइड और थाई, ठीक है। डोज क्या है, point one M L. Point one M L ये ऐसे है कि हम इसका वन फिफ्थ देते हैं, वन फिफ्थ देते हैं I am का, ठीक है। I am dose जो होगी उसका वन फिफ्थ हम I D में देंगे इंट्राडर्मल में। जैसे कि पॉइंट फाइव एम एल अगर लग रही है I am में, तो I D में कितनी लगेगी, zero point one M L, तो वन फिफ्थ है पूरी, ठीक है। अब टोटल फोर डोजेज लगती हैं, ज़ीरो ज़ीरो डे पे, मतलब जिस दिन वो आया है, थर्ड डे पे, सेवन डे पे और ट्वेंटी एट डे पे। Volume per intradermal is zero point मतलब वन एम एल, तो वॉल्यूम पर इंट्राडर्मल हम जितनी बार I D लगाएंगे तो उतनी बार हम पॉइंट वन एम एल देंगे। Using I D route of administration वे वेरो रैब यूज़ करते हैं और रैबेपुर यूज़ करते हैं, ठीक है। पी वी सी वी की इसमें फुल फॉर्म है प्यूरिफाइड वेरो सेल वैक्सीन, और पी सी ई सी वी की फुल फॉर्म है purified primary chick cell embryo cell vaccine, ठीक है। ये सेफ़ होती हैं और एफिकेशियस होती हैं, एफिकेसी इसकी ज़्यादा होती है, ठीक है। Point one M L per I D site is used. W H O recommendation के आ, के अकॉर्डिंग क्या है कि हर मतलब आ, हर पर साइट पे पॉइंट वन एम एल दी जाएगी।
वूंड ट्रीटमेंट का क्या पर्पस है?
अगर आर्म पे लगाई जा रही है तो पॉइंट वन दी जाएगी, अगर है ना थाई पे लगाई जा रही है तो पॉइंट वन एम एल दी जाएगी।
जो virus है वो नर्व एंडिंग तक मतलब वो सी एन एस तक ना पहुँचे और वो और टिश्यूज़ में स्प्रेड ना करे तो हम उसे ज़्यादा से ज़्यादा virus को रिमूव करेंगे बाइंडिंग साइट से ही।
जो वैक्सीन दी जा रही है वहाँ पे जिस साइड पे दी जाएगी वहाँ पे एक ब्लैक फॉर्मेशन हो जाएगा।
लोकल ट्रीटमेंट या जो आ, हम वुंड ट्रीटमेंट करेंगे वो तभी हेल्पफुल होगा जब वो विद इन अ मिनट उसको अप्लाई करेंगे आ, उसको फॉलो करेंगे तब हम maximum virus को रिमूव कर सकते हैं।
और क्या है यहाँ पे देखिए, टू साइट रेजिमन है, prescribed injection of point one M L at two site deltoid और थाई, है ना, वन एम एल दी जाएगी टू साइड पे डेल्टॉइड और थाई।
मतलब विद इन अ मिनट ही हमें जो करना है तभी वो हेल्पफुल होगा, ठीक है।
डे zero three seven twenty eight है ना, फोर्टीन डे इसमें हम मिस कर देते हैं, मतलब फोर्टीन डे पे नहीं देते हैं। तो two site of intradermal regimen two plus two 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 zero two, ठीक है, zero three seven fourteen days में मिस है और ट्वेंटी एट डे। तो डे ज़ीरो हम यहाँ पे ये बनाएंगे, इसको हमें बनाना है एग्ज़ाम में, तो डे लिखेंगे, साइट लिखेंगे और हम डोज भी लिख देंगे अगर डोज लिखनी है तो आ, क्या लिखेंगे, one I D dose equals to one fifth of I M dose, ठीक है, तो पॉइंट वन हो गई है ना। तो zero three seven twenty eight. अब साइड देखेंगे तो दो दो मतलब दोनों साइड पे लग रही है, डेल्टॉइड और थाई पे। फोर विजिट हैं और वाइल्स कितनी यूज़ हो रही हैं। पैसिव इम्यूनाइजेशन देखेंगे अब, एक्टिव हमने देख लिया है, एक्टिव ने हमें हमने दो दो शेड्यूल देखे हैं, I am और I D. Passive में हम देखेंगे इसमें रेडीमेड एंटी rabies एंटीबॉडीज़ दी जाती हैं, ये इमीडिएट प्रोटेक्शन के लिए दी जाती है। कैटेगरी थर्ड केसेस में ऐसा करते हैं, ठीक है। डे ज़ीरो पे, डे डे ज़ीरो पर दी जाती है ये, ये जो पैसिव इम्यूनाइजेशन है डे ज़ीरो पे ही किया जाता है एक्टिव इम्यूनाइजेशन के साथ। एक्सपोजर और ट्रीटमेंट शुरू होने के बीच के इंटरवल में ये दी जाती है, ठीक है। डोज क्या है, forty international unit per KG body weight for equine या फिर हॉर्स एंटी rabies सीरम, ठीक है। डोज है इसकी forty international KG per KG sorry, ठीक है। हम आ, जितना हो सकेगा उतना हम के, मतलब उतना हम डेप्थ ऑफ the wound, मतलब जो वुंड की जो डेप्थ है जितना हम पॉसिबल हो सकेगा उतना उसको इंजेक्ट करेंगे, है ना, और रिमेनिंग डोज को हम ग्लूटियल रीजन में इंजेक्ट कर देंगे I M in single dose on day zero, ठीक है। डे ज़ीरो पे जैसे आ, क्या है कि हमने एक डोज ली तो हम जितना होगा उस वुंड पे इंजेक्ट कर देंगे जितना पॉसिबल हो सकेगा, और अगर डोज बचती भी है तो फिर हम है ना उस उसे ग्लूटियल रीजन पे इंजेक्ट कर देंगे I am, है ना, और ये एक्टिव इम्यूनाइजेशन के साथ ही दी जाती है। प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस देखेंगे तो प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस मतलब एक्सपोज एक्सपोज होने से पहले ही हम उसे इम्यूनाइज कर देंगे और मतलब वही है कि पहले ही ट्रीटमेंट ले लेंगे। तो ये उसमें दी जाती है जो कि एट रिस्क होते हैं। एट रिस्क एट रिस्क वाले कौन कौन से लोग होते हैं, वेटरनेरियंस होते हैं, एनिमल हैंडलर होंगे, फॉरेस्ट स्टाफ और हंटर होगा, है ना। उनमें हम पहले पहले ही दे देते हैं डॉग हैंडलर, म्यूनसिपल स्वीपर्स, Laboratory staff working with rabies worker, ठीक है, इन लोगों को ये जो एट रिस्क वर्कर्स हैं, एट रिस्क ग्रुप ग्रुप है, तो हम इनमें पहले ही प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस कर देंगे, ठीक है। डोज क्या है, डोज क्या देंगे, सेल कल्चर वैक्सीन देंगे one M L I M, point one M L I D देंगे ऑन डे ज़ीरो, सेवन और ट्वेंटी एट डे पे। अब क्या है कि प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस में क्या है कि protect even in case of inapparent exposure, simplifies post exposure therapy, avoid the use of R I G rabies immunoglobulin. तो यहाँ पे हमारा आ, rabies वाला चैप्टर ख़त्म होता है, rabies वाला टॉपिक ख़त्म होता है। इसके हमने प्रिवेंशन एंड कंट्रोल पढ़ लिए हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आ, कहीं भी आ, अगर आपको नहीं समझ में आया हो या फिर आप चाहते हैं कि इसको इम्प्रूव किया जाए और अगर आपको पसंद भी आता है तो प्लीज़ आप हमें फ़ीडबैक दें, ठीक है। Thank you so much for watching the lecture. Please like, share and subscribe. Thank you.